आपने इससे पहले कई प्रकार के ladoo बनाए होंगे और ladoo ऐसी रेसिपी है जो सबको बेहद पसंद आती है। Ladoo सभी को बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, चाहे फिर वो किसी भी तरीके से बनाए गए हों। लेकिन आज हम एक स्पेशल ladoo बनाने वाले हैं। इसे बनाने का बहुत ही यूनिक तरीका है और हम इसे बिना चीनी के बनाएँगे और बहुत कम घी में बनाएँगे। आप इन्हें 10 से 15 दिन तक के लिए एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर देख लेते हैं ladoo को हम किस तरीके से बनाएंगे। तो यहाँ पर इन ladoo को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बर्तन में दो कप आटा लेंगे। और वैसे तो इन ladoo को बनाने के लिए मोटा आटा यूज़ किया जाता है जो चक्की में पीसा जाता है। रेडीमेड आटा थोड़ा पतला होता है, बारीक होता है, तो उस आटे का इस्तेमाल इसमें नहीं होता। लेकिन अगर आपके पास ये आटा ना हो, मोटा वाला आटा ना हो, तो आप इसमें इस तरह से आधा कप सूजी भी ऐड कर सकते हैं। तो दो कप आटा ले लिया है हमने और आधा कप सूजी। और अब इसी आटे में हम ऐड करेंगे घर की जमा की हुई दूध की मलाई। सिंपली जो हम रोज़ दूध लाते हैं उसकी मलाई मैंने यहाँ पर इकट्ठा करके रख रखी है और ये एक कप मलाई है। अगर आपके पास मलाई यहाँ पर ना हो तो आप वन फोर्थ कप घी ऐड कर सकते हैं। अब इस मलाई को हम धीरे धीरे करके इस आटे में ऐड करेंगे और इस आटे का हमने सख्त डो बनाकर तैयार करना है। जितना हो सके उतना इस आटे को टाइट ही गूंधे और मलाई डालने के बाद भी अगर आटा आपका ड्राई लगे तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। वैसे हम आटे में मलाई ऐड कर रहे हैं और मलाई का टेक्सचर थोड़ा क्रीमी होता है तो पानी इसमें बहुत ज़्यादा कम लगेगा। तो आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके मैंने पहले मलाई ऐड कर दी है और उसके बाद जब ड्राई लगा आटा तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल करके और इसका सख्त सा डो बनाकर तैयार कर लेना है। तो ये मैं तो यहाँ पर लगभग 10 मिनट तक मैंने मसल मसल कर इस आटे को एकदम स्मूथ बना लिया है। आप देख सकते हैं जो हमारा बर्तन है वो एकदम साफ़ हो चुका है, उसमें बिल्कुल भी आटा नहीं है। और जब आप इस आटे को छू कर देखेंगे तो एकदम सॉफ्ट आटा बनकर तैयार होता है, क्योंकि हमने इसमें मलाई ऐड की है। तो बस अब यहाँ पर ये आटा गूंथने के बाद अच्छे तरह से अब हम इसके छोटे-छोटे पीसेस करेंगे। तो जो ये आटे की छोटी-छोटी लोइयाँ हम तोड़ रहे हैं इन्हें हम फ्राई करेंगे। तो इन्हें आप एक समान ही निकालें और इसके पीसेस करने के बाद हम इसके हाथों से मुठिया बनाएंगे। और जो ये मुठिया होती है इसे हम हाथों से इस तरह से फिंगर्स को इंसर्ट करेंगे इसमें, ताकि इसमें होल बन जाए। होल्स के होने की वजह से जब हम इन्हें फ्राई करते हैं तो एकदम अंदर तक अच्छी तरह से फ्राई होती हैं। तो एक एक करते हुए सारे हमें इसी शेप में बना लेना है। इस तरीके से फिंगर को इंसर्ट करके हम जो ये मुठिया बनाते हैं ये फ्राई एकदम अच्छी तरह से होते हैं, जिससे ये अंदर तक पकते हैं, आटा बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहता। पर आटे के जितने पीसेस थे हमने सबकी मुठिया बनाकर तैयार कर ली है। अब इन्हें फ्राई कर लेते हैं, जिसके लिए कढ़ाई में हम एक कप घी लेंगे और घी को हल्का गर्म कर लेना है। और जैसे ही ये हल्का गर्म हो उसके बाद हम एक एक करके इन आटे के द्वारा बनाई गई मुठिया को हम जितने एक बार में आते हैं कढ़ाई में उतने डाल देंगे और इन्हें धीमी आंच पर हल्का सुनहरा होने तक फ्राई करते जाना है। और एक तरफ से जब हल्का ये सुनहरा हो जाए उसके बाद आप इन्हें पलट दें और दूसरी तरफ भी ये कलर आने तक आप इन्हें पका लें। लगभग 10 से 15 मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पर मैंने इसे सुनहरा कलर आने तक फ्राई कर लिया है। और दूध की मलाई की वजह से ये घी बहुत ज़्यादा कम सोखता है। यहाँ पर इस रेसिपी में आपको घी भी बहुत कम लगने वाला है। यहाँ पर देख सकते हैं आप बिल्कुल सुनहरा कलर हो चुका है इसका फ्राई करने के बाद। तो यहाँ पर हम इन्हें निकाल लेंगे।
तो इसे दूसरे बर्तन में निकाल लें और दूसरे बैच के जो मुठियाँ हैं उनको भी हम सेम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। सबसे ज़्यादा टाइम इसे फ्राई करने में लगता है तो बिल्कुल पेशेंसली इस काम को करें। और बनने के बाद ये ladoo बहुत ही ज़्यादा यमी लगते हैं। खाने के बाद पता भी नहीं चलेगा कि ये आपने गेहूँ के आटे से बनाए हैं। यहाँ पर इसी तरह से दो से तीन बैच में मैंने इन्हें फ्राई कर लिया है। जब एक बार ये सारे फ्राई हो जाए तो इन्हें थोड़ा ठंडा कर लें और उसके बाद एक मिक्सर का जार लेंगे और इस जार में अब जो मुठिया हमने फ्राई की है उसको हमने छोटे छोटे टुकड़ों में करके डाल देना है। पहली बारी में मैं इतने ही पहले डालकर पीसूँगी क्योंकि एक साथ हम ज़्यादा डालेंगे तो बिल्कुल बारीकी से पीसेंगे नहीं और बीच में थोड़े थोड़े मोटे टुकड़े रह जाएँगे। तो इस तरीके से मैंने दो बार में इनको पीस कर तैयार कर लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पीस कर मैंने तैयार कर लिया है और आप देखेंगे कि जो इसका पाउडर है वो बिल्कुल बारीक नहीं पिसेगा, हल्का इसका दरदरापन रहता है और इसमें घी बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता, बिल्कुल ड्राई बनकर ये तैयार होता है। नॉर्मली जो हम चूरमा बनाते हैं उससे ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है क्योंकि हमने इसमें घर की मलाई का यूज़ किया है। तो यहाँ पर ये गेहूँ के आटे का चूरमा बनकर तैयार है। अब उसके बाद इस चूरमे में हम गुड़ ऐड करेंगे, लेकिन यहाँ पर आज हम गुड़ को ग्रेट करके लेंगे। कद्दूकस करने से गुड़ एकदम बारीकी से पिस जाता है और एक समान पिसेगा और ladoo में इवनली ये मिक्स होगा। वैसे तो हम गुड़ को मेल्ट भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आज हम मेल्ट नहीं करेंगे।
क्योंकि अगर कद्दूकस।
कद्दूकस किया हुआ गुड़ चूरमे में ऐड करते हैं तो इससे ladoo बहुत ही ज़्यादा नरम और स्वादिष्ट बनते हैं। और यहाँ पर जितना हमने आटा लिया है उतना ही हम गुड़ लेंगे। तो अब यहाँ पर हम गुड़ को एक बार कप से मेज़र कर लेंगे। वैसे मैंने ये 300 ग्राम गुड़ लिया था जिसे ग्रेट किया है और अब इसे मैं कप के द्वारा मेज़र कर लूँगी। तो यहाँ पर हमने दो कप आटा लिया था, तो उसी हिसाब से हम दो कप ये गुड़ का पाउडर मेज़र करके इस आटे में डाल देंगे। अब उसके बाद बारीक कटे हुए कुछ ड्राई फ्रूट्स आप इसमें ऐड करना चाहें तो आप उसे भी ऐड कर दें यहीं पर। साथ में चार से पाँच इलायची को दरदरा कूट कर इसमें डाल दें, जिसका फ्लेवर ladoo में बहुत अच्छा आता है। अब इन दोनों चीज़ों को इस चूरमे में अच्छी तरह से हाथों से मिक्स कर लेंगे ताकि इलायची पाउडर और ये ड्राई फ्रूट्स आटे में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएँ। ड्राई आटे में ये कद्दूकस किया हुआ गुड़ बहुत अच्छी तरह से मिक्स होता है, तो आप हाथों से एकदम अच्छे से मसल कर इसे मिक्स कर लें। और उसके बाद मुट्ठी में इस तरह से बांधकर आप इन्हें जितने साइज़ के इसके ladoo बनाने हैं उतने साइज़ के आप इन्हें बना लें, चाहे छोटे या बड़े, आप किसी भी प्रकार के बना सकते हैं। और ये बहुत आसानी से बाइंड हो जाते हैं क्योंकि हमने कद्दूकस किया हुआ जो गुड़ इसमें ऐड किया है वो बहुत ही अच्छे से इसमें बाइंड हो जाता है। तो देख सकते हैं आप, इस तरीके से बहुत कम घी में आप ये ladoo बनाकर तैयार कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं ये ladoo बच्चों के लिए बना रही हूँ तो इसमें मैं थोड़ा घी ऐड करूँगी। तो जो बचा हुआ घी था हमारे पास जिसमें हमने ये इसकी मुठिया को फ्राई किया था, बस वही घी को मैंने इसमें डाल दिया है और उसके बाद सारे घी को इसमें मिक्स कर लूँगी और फिर एक एक करके हम इसके ladoo बना लेंगे। तो इस तरीके से दो तरह के ladoo आप इससे बना सकते हैं, कम घी के भी और थोड़ा ज़्यादा घी डालकर भी। घर में जिसे जैसे पसंद हो वैसे आप बनाएं। देखा दोस्तों आपने बहुत ही कम सामान में, बहुत ही कम घी में और बिना चाशनी के आज हमने ये ladoo बनाकर तैयार किए हैं। खाने में बेहद ज़्यादा स्वादिष्ट ये ladoo होते हैं और एकदम सॉफ्ट बनकर ये तैयार होते हैं। तो गणेश उत्सव चल रहा है तो आप गणेश जी को भोग लगाने के लिए भी ये ladoo बना सकते हैं। और चाहे मौसम कोई भी हो, गर्मी या ठंड या फिर बरसात, आप इन ladoo को ज़रूर बनाएं, बेहद पसंद आएंगे सभी को। तो दोस्तों, इस ladoo को बनाना बिल्कुल ना भूलें, ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है, बच्चों को छोटी मोटी भूख लगी है तो भी आप देख सकते हैं और रात को सोते वक्त या फिर मॉर्निंग ब्रेकफास्ट के बाद आप इन्हें बच्चों को दे सकते हैं। और अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो दोबारा से मैं आपको बोल रही हूँ कि वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, अपना सपोर्ट दिखाएं इस चैनल को। और अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही और रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।